शरीर पे खुजली होना एक आम सी समस्या बन गई है। इसके कई कारण हो सकते हैं, डायबिटीज़ या फिर लीवर या किडनी में इन्फेक्शन, या फिर कई बार स्किन बहुत ज़्यादा रूखी हो जाती है पसीने के वजह से या फिर कपड़ों के वजह से भी शरीर में खुजली होना शुरू हो जाती है। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल सा और फ्री ऑफ कॉस्ट वाला एक उपाय लेकर के आई हूँ, तो ज़रूर करके देख लेना। इस रेमेडी को बनाने के लिए एक बर्तन पे 8 से 10 चम्मच कोकोनट ऑयल ऐड किया है। कोकोनट ऑयल इन्फेक्शन को दूर करने के साथ साथ जो भी इन्फेक्शन होता है शरीर में उसको दूर करने का काम करता है। इसके बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ड्राइड नीम लीव्स। अगर आपके पास फ्रेश नीम की पत्तियाँ हैं आप इसमें वो भी ऐड कर सकते हैं। नीम की पत्तियों में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो इन्फेक्शन को दूर करने का काम करती हैं। इसके बाद इसमें मैं 2 लौंग ऐड कर रही हूँ। लौंग भी एंटीसेप्टिक का काम करती है। तो यहाँ पे मैंने केवल और केवल 2 लौंग ऐड की है। आप क्वांटिटी का ज़रूर ध्यान रखना तीनों रेमेडी का। तो अब इस क्या करेंगे, जो हमने ऑयल में दोनों रेमेडी मिलाई है अच्छे से इसको पका लेंगे और जो आपकी लीव्स हैं ना बिल्कुल डार्क ब्राउन हो जाएंगी जब तक आपको पकाना है। मान के चलिए 1.5 से 2 मिनट के लिए अच्छे से पकाना होगा। तो हम वेट करते हैं 1.5 से 2 मिनट का इस ऑयल के पकने का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.5 से 2 मिनट हो गए हैं और जो लीव्स थी बिल्कुल ड्राइड हो गई हैं, ब्राउन हो गई हैं और हमारा तेल बनके तैयार है। अब जान लेते हैं इस ऑयल की आपको अपने शरीर पे कैसे मसाज करनी है। जो भी खुजली की समस्या है वो 1 से 2 दिन में चली जाए। ये जो ऑयल है आपको स्टोर करके रख लेना है किसी भी कांच की बॉटल में, ठंडा करके यूज़ करना है। इस तेल की मालिश आपको रात में सोने के टाइम पे करना होगा, यानी कि जब आप रात में सोने के लिए जाएंगे, जहाँ भी आपके शरीर पे खुजली है आप इस तेल की मालिश करिए और जब तक मालिश करनी है तब तक ये जो तेल है आपकी स्किन के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। 1 से 2 बार के यूज़ में ही आपको फ़र्क देखना चालू हो जाएगा। जो आपके शरीर पे खुजली है वो डे बाय डे धीरे धीरे ख़त्म हो रही है। तो इस ऑयल को स्टोर करके आसानी से आप लगा सकते हैं। I hope आपको ये रेमेडी अच्छी लगी होगी। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, thank you.